ओम स्री गने साय नमदूस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 मई सौंबार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेश रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदादिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किरिपा दरश्टी आपके उपर रहेगी सबी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रतीत होंगे साथ साथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर कार्रे बहतरिन तरीके से पूर करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजिदी की रिष्टेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिले तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्चवी अपनी पड़ाही की ओर एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हट कर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाव अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपूर्ण निर्णे लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकारतमक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्वपूर्ण कारर को निबटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लगें आपके प्रियास अष्चे ही सफ़ल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आप निर्णे ले भावुकता में आकर आपके निर्णे गल्ट हो सकते हैं शेर मारकेट और रिस्क संबंधित कारों में आपके लिएलाबदाइक पर दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं? दोस्तो परिवारक इस्तियां आज तनाव पूर्ण हो सकती हैं. परिवार में एक दूसरे के साथ ताल मेल का आभावोस कता है. अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती है किसी तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती है परन्तु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलूओ पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रित रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सयम रखें साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवश्चक हैं कोई बाहरी व्यक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं साफधान रहीं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद आज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाई के संबंद ठीक रहेंगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ता जा होंगी दोस्तों आज का द हैं दोस्तों कारेच्छित्र में आपकी निगरानी अती आवशक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवशक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज कारेच्छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवशकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें आपकी पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदारी के व्यवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अति आवशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कारेच को करने से बचें क्योंकि इसका दुस्ष प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पड़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेग दोस्तो साथ साथ कारेच्छेत्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्टितियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस व्यक्तियों को भी अपना टार्गेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको एशड़िटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अप आपको शैयम बनाकर रखने की आवशकता है दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान किसानियों का अंत होता है और भगवान भोलेनात आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदेब बनी रहेगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोले तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद